सोनू की पत्नी ने सोनू को मैसेज किया, कितनी देर में आ रहे हो? सोनू ने जवाब में मैसेज किया, बीस पच्चीस मिनट में आ रहा हूँ, अगर देर हो जाए तो मैसेज फिर से पढ़ लेना। पति सुबह सुबह घरवाली के लिए चाय बनाने उठा, किचन में गया, फिर उसे ध्यान आया कि वो तो मायके गई हुई है। वह मन ही मन बड़बड़ाया, साला ये प्यार है या उसका खौफ। सोनू ने वोडाफोन के ऑफिस में फ़ोन किया। वोडाफोन से बोले, हेलो सर, आपकी क्या कंप्लेंट है? सोनू शांत रहा। फ़ोन करने वाला बोला, सर मुझे आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। सोनू बोला, भाई यही तो कंप्लेंट है। पप्पू हॉस्पिटल गया। वहाँ सारे लोग एक आदमी की मौत पर रो रहे थे, लेकिन एक आदमी आराम से लेटा हुआ था। पप्पू बोला, क्यों भाई, सारे लोग रो रहे हैं, तू क्यों नहीं रो रहा? आदमी बोला, अरे भाई, ये लोग मेरी मौत पर ही तो रो रहे हैं, ढंग से मरने भी नहीं देते यार तुम। एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड की जुल्फों में सोया हुआ था। जुल्फों में ऐसा खोया कि वह मदहोश बेहोश हो गया। थोड़ी देर में होश आया, लेकिन फिर बेहोश हो गया। लड़की प्यार से बोली, कुछ बोलो ना जानू, क्या फिर से जुल्फें लहराऊं? लड़का बोला, बहन जुल्फें हटा ले, या तो इन्हें कटवा ले या नहा लिया कर ढंग से। मरीज डॉक्टर से बोला, डॉक्टर साहब आपने नर्स बहुत ही अच्छी रखी है, उसका हाथ लगते ही मैं ठीक हो गया। डॉक्टर बोले, जानता हूँ जानता हूँ, बाहर थप्पड़ की आवाज़ मुझे भी सुनाई दी थी।